नमस्कार दोस्तों मेरा नाम संदीप है और दोस्तों आज की ये वीडियो सभी इंडरोइड यूजर के लिए यूजफुल होने वाली है इस वीडियो मैं आपको बताने जा रहा हूं डिलेटेड फोटो को रिकवर करने के बारे में जैसे कि अगर आपका कोई फोटो गर डिल पहले भी होगा किसी कारण वस व Conta अगर डिलीट कर सकते हैं यह बताऊँगा वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नेकिया है तो लाइक कर देजा पांच-हजार लाइक का थाट रहते है फटा फट लाइक कर दो इस वीडियो पर और चै और शेयर कर देनी है, ग्रूप रहे या जो भी रहे, क्योंकि यार बहुत सारे लोगों के साथ होता है, कभी फॉर्मेट हो गया, फोन, कभी मेमरी कार्ड करप्त हो गया, तो वो आप सब कैसे आप फोटो को रिकवर्ड कर सकते हो बताऊंगा, वीडियो के नीचे कमेंट भी क दीस्क्रिप्सर में, वहां साथ डाउलोड कर सकते हो और यह कर देने के बाद आपको एक अप्लिकसन चाहिए होगा, इसका नाम है, इसका डाउलोड कर सकते हो, अपको बहुत सारे मिलेंगे आपको, लेकिन इसका जो बो प्रो वर्जन में आपको दूंगा, दिसक्रिप्स और यह कर दोगे तो यहां पर आपको अलाव करना है अलाव करके आपको नॉर्मली छोड़ देना है फोन को और यहां पर देखिए आपके फोटो का जो है न डीप स्कैन स्टाट हो चुका है मतला आपका फोन जो है न डीपली स्कैन हो रहा है जो फोन का पाप आपका पूरा स वो सब यहां पर स्कैन होगा और यहां पर आपको रिजल्ट देखेगा वह काफी अमेजिंग है यहां पर देखिए बहुत सारे फोटो आ चुके है मेरा जो कि मेरा बहुत सारा मल्टीपल फोटो था और उसे मैंने डिलीट किया था और कुछ ऐसे इसे हैं जो कि मेरा बहुत पहले का फोटो था 2015 का और 2012 का भी वो सब यहां पर स्कैन हो रहा है तो इस स्कैनिंग में थोड़ा सा टाइम लेगा मैंने वीडियो को फास्ट किया इसलिए ताकि आपको आपका टाइम बचे और यह देखिए अभी भी यह रिकवर हो रहा है तो फोन में आपको कुछ भी यहां पर मेरा फोटो जिथा वो लगबग यहां पर 40,000 इस तरह से भुचहे फोटो और यहां पर देखिए सब यह पर स्कैन हो चुका है और यहां पर मैं सिलैक्ट कर रहा हूं जो जो मुझे चाहिए फोटो ताकि आपको भी पता चले वो ताकि आपको पता चले वो सब औ और यहां पर जो back-up करना है वो select करके यहां पर देखिया आपको मिल गया मैंने folder को select किया folder को select कर दीने कौए आप जहां पर रखना चाहते हो ऐठ अपने display of rack app करना चाहते हो वो select कर देना है यह select कर देनी कवाद आपको ok करना है यह दिकन भड़िए backup complete हुआ अगर मैं यहाँ पे all select करके अगर मैं recover करता तो मेरा यहाँ पे लगबग आधा घंटा लग जाता recover होने में या 20-25 मिनट तो लगी जाता क्योंकि यार यहाँ पे सभी data generate होती है उसके बाद आपका phone के internal में जाता है तो इसलिए आपको अच्छे से यहाँ पे backup करना पड़ता है इस वीडियो को सबके साथ share करें और फिर आप उस photo को आप देख सकते हैं इस वीडियो को fake मत समझना यार यह मैंने life proof करती दिखाया है आप यहाँ पे करोगे तो आपको खुद पता चल जाएगा और इस वीडियो को लाइक कर दीजीगा और share कर दें सभी के साथ अगर आपने subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe कर दीजीगा और download link जो है वो आपको description मिल जाएगा तो आसानी तरगे से download कर सकते हो thanks for watching मिलते हैं अगले वीडियो